हेलो जी, मैं हूँ सुनीता और आप देख रहे हैं Sunita Da Corner. तो आज मैं आपको एक कैबिन का वीडियो दिखा रही हूँ। कैबिन मुझे भी लास्ट टाइम पता चला था कि कैबिन क्या होता है। तो ये घर हैं जैसे हमारे श्रीनगर में शिकारे के ऊपर बने हुए होते हैं, लकड़ी के घर, बहुत ही खूबसूरत। और आसपास पहाड़ियाँ देखिए, बर्फ़ है। ये मैं नॉर्वे में हूँ तो नॉर्वे नॉर्थ पोल के वहाँ पे पड़ता है, तो बर्फ़ ही बर्फ़ है। देखिए यहाँ पे कम से कम 200 किलोमीटर दूर आए हैं हम अपने घर से। और यहाँ पर भी ये इनका अपना घर है, तो बस छुट्टियाँ बिताने आ जाते हैं। लॉकडाउन था तो फिर यहाँ पर आ गए कि चलो बहुत ही अच्छा व्यू है यहाँ पे। और देखो बर्फ़ भी पड़ी हुई है बिल्कुल। ये देखो ये घर है लकड़ी का, कितने खूबसूरत डिटेलिंग की हुई है घर की, बिल्कुल पहाड़ों के बीच में। यहाँ से पूरा आपको वादी नज़र आती है, बिल्कुल पहाड़ के ऊपर ये घर है। कहीं कहीं पे हैं लोग, सिर्फ छुट्टियाँ मनाने आते हैं, रेगुलर नहीं रहता यहाँ पे कोई भी। ये देखिए ये पहाड़ है, थोड़ा सा पहाड़ों के साथ ही है, कितने खूबसूरत हैं ये, देख के बहुत ही अच्छा लगता है। वुडन कलर है, वुडन कलर के ऊपर रेड कलर की खिड़कियाँ टाइप बना रखी हैं, बहुत ही सुंदर। ये देखिए, और ऊपर छत पे घास लगी हुई है ताकि ये उसमें प्रकृति में ही मर्ज हो जाएं, नज़र ही ना आए इधर उधर से। जब बर्फ़ पड़ती है तो आपको पहाड़ों में और इन कैबिन में फ़र्क करने का बिल्कुल मालूम नहीं पड़ता, क्योंकि एक ही जैसे लगते हैं, ढेरों ढेर बर्फ़ और उसके ऊपर ये छत पे भी बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। अभी तो घास है, घास ये लोग लगाते हैं ताकि दूर से आपको नज़र ना आए कुछ भी, अच्छा लगे देखने में कि आप बिल्कुल नेचर, नेचर के साथ ही हैं। तो ये देखिए ये कितना प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर जितनी खूंटियाँ लगा रखी हैं वो भी लकड़ी की लगी हुई हैं। ये देखो बिल्कुल नेचर के बीच में कर रखा है, बस दरवाजे और खिड़कियाँ हाईलाइट किए हुए हैं। तो मैं इस घर, इस कैबिन को आपको अंदर से दिखाऊंगी, तो देखिए मेरे साथ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग कैबिन में आए हैं, तो ये देखिए कैबिन में घुसते ही एंट्री पे ये देखिए कितने बड़े-बड़े जैकेट टंगी हुई हैं फर वाली अंदर से, क्योंकि यहाँ ठंड माइनस में रहती है, तो उस वजह से यहाँ पे फिर चीज़ें सारी उस तरीके की रखनी पड़ती हैं, क्योंकि हम लोग बार-बार घर से नहीं लेके आते। ये गम बूट हैं बड़े-बड़े बर्फ़ में चलने के लिए। तो मेरे को इतना वीडियो बनाना आता नहीं है, तो प्लीज़ अगर आपको थोड़ा ना अच्छा लगे तो प्लीज़ <laughs> कंप्लेंट ना करें, क्योंकि मैं कोई प्रोफेशनल वीडियोग्राफर नहीं हूँ। ये देखिए ये कभी शिकार किया होगा तो उसका ये टांग रखा है। अंदर से बहुत ही खूबसूरत है, vintage लुक है इसकी। लकड़ी जिस तरीके की है उसको कोई पॉलिश नहीं किया हुआ। ये बेडरूम है इधर दो, पूरा बहुत बड़ा सा घर है ये। ये लॉन्ड्री रूम है, यहाँ पे भी काफ़ी सारा सामान है। तो ये बहुत ही प्यारा vintage लुक वाला घर है, कोई पॉलिश नहीं। ये ऊपर है स्टेयर, ऊपर भी है कमरे हैं, ऊपर भी बच्चे, टीवी रूम, लॉबी सब है ऊपर भी। तो ये देखिए ये पूरा वुडन का है, ये सारा लकड़ी का है। ये बहुत बड़ा ड्राइंग रूम है। ये देखिए, देख के बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम विंटेज लुक का, बिल्कुल लकड़ी के ऊपर कोई पॉलिश नहीं है, छत भी वैसी, फर्श भी वैसा, पीछे बालकनी बहुत बड़ी है। ये देखिए, ये फायर प्लेस है यहाँ पे, ये फायर प्लेस है क्योंकि यहाँ ठंड बहुत होती है, आते ही जलानी पड़ती है। ये लकड़ी के लट्ठे रखे हुए हैं, ये देखिए, ये लकड़ियाँ रखी हुई हैं यहाँ जलाने के लिए। बाहर बालकनी है, यहाँ हम लोग एक्सरसाइज करते हैं, योगा करते हैं, पीछे पहाड़ हैं। ये देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत है, बहुत बड़ा सा डाइन डाइनिंग रूम है, एट चेयर वाला ये डाइनिंग टेबल है। ऊपर ये देखिए ईगल है एक, जो कभी शिकार किया होगा तो उसमें भर भर के सब रखी हुई है। ये देखिए ये फ्रिज है, ये किचन को हाईलाइट किया हुआ है। ये देखिए किचन रेड कलर में है। ये देखिए किचन में भी सारा सामान है, ओ टी जी ओवन है, माइक्रोवेव है, हर चीज़ है यहाँ पे, गैस। ये देखिए ये गैस है, यहाँ पे गैस इसी तरीके के होते हैं, बड़े नीचे ग्रिल, गैस, ओवन सब कुछ होता है। चिमनी है ये ऊपर। तो यहाँ पे भी हर चीज़ है, आपको कुछ भी साथ में, हम लोग सिर्फ खाना लेके आते हैं साथ में। ये फ्रिज है, इसके अंदर अलमारी बना रखी है, ये इसके अंदर फ्रिज है ताकि बाहर से नज़र ना आए, सब एक जैसा लगे। तो ये बहुत ही खूबसूरत है। ये ग्रिल है बाहर जाके बारबेक्यू करने के लिए। तो ये देखिए, मैं आपको ये दिखाती हूँ यहाँ पर। ये तो सामान फैला हुआ है क्योंकि हम लोग रह रहे हैं ना, तो मैंने होटल नहीं दिखाना था ना, घर ही दिखाना है। ये देखिए कितनी प्यारी सी खिड़कियाँ बना रखी हैं, खिड़की में से पहाड़ दिखता है। ये गर्म कपड़े हैं जो हम लोग यहीं आके पहनते हैं, यहीं छोड़ जाते हैं। कैसेट पड़ी हुई हैं यहाँ पे, वीसीआर पड़ा हुआ है, टीवी है। ये देखिए पूरा वुडन कलर है, सब कुछ एक जैसा ही है। तो ये एक नई चीज़ थी जो मैं लास्ट टाइम तो मैं वीडियो नहीं बनाती थी जब आई थी, तो इस साल आई हूँ तो मैं वीडियो बना रही हूँ। तो मेरे वीडियो को देखें, शेयर करें, लाइक करें।